Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं मेरा किचन काउंटर टॉप कैसे ORGANIZE करने वाली है उसके बारे में वीडियो बनाने वाली हूँ। और मेरे जो किचन की चिमनी होती है ना, वो भी मैं क्लीन करने वाली हूँ। ये मैंने बॉटल थी मेरे पास पर में पड़ा, उसका नॉब है ना टूट गया था, तो फिर पेंट भी था तो मैंने अच्छे से वो बॉटल को मस्त पेंट किया था, उसके ऊपर मस्त फ्लावर बनाए थे। मुझे जो ग्लास पेंटिंग वाले जो पेंट है ना वो नहीं थे, ये भी अच्छे थे, मेरे घर में पड़े थे, तो उससे अच्छे छोटे छोटे फ्लावर बनाए और किचन काउंटर टॉप के लिए रखने के लिए मस्त एक घर में ही मैंने बनाए बॉटल के ऊपर। बहुत अच्छा लग रहा था और दिखने में भी बहुत अच्छा था। आप भी अपने घर में बॉटल ऐसे होगी तो बना सकते हैं। मेरा किचन का काउंटर टॉप का एक कॉर्नर खाली था, उसके लिए रखने के लिए मैंने ये बनाए। बाद में मैं मुझे किचन की चिमनी साफ़ करनी थी, क्लीन करनी थी, इसलिए मैं किचन में आ चुकी थी। फिर ये किचन की जो चिमनी होती है ना, टू वीक्स में, हर वीक टू वीक्स में साफ़ करनी होती है। ज़्यादा मतलब टाइम गया तो फिर वो ज़्यादा ख़राब हो जाती है, उसमें ये पूरा होता है ना ऑयल जमा रहता है, तो मैंने वो अच्छे से साफ़ कर दिया। मतलब मुझे काउंटर टॉप भी अरेंज करना था, इसीलिए पहले मैंने चिमनी का काम निकाल लिया, चिमनी साफ़ कर दिया। ये मैंने पूरा टिश्यू पेपर लिया एक अच्छे से, टिश्यू पेपर से जो ऑयल रहता है ना वो ऑयल पूरा अच्छे से साफ़ कर लिया। साफ़ होने के बाद फिर मेरा जो घर में अपना जो साबुन है लिक्विड होता है जो बर्तन घसने वाला, उससे मतलब साफ़ हो जाता है। ज़्यादा गंदा होए होगा तो इसीलिए फिर मैं सोडा यूज़ करती हूँ और लेमन यूज़ करती हूँ। पर देन इसके कुछ मतलब इतना गंदा नहीं था, इसीलिए नॉर्मल मतलब पानी और साबुन से हो गया। तो ये अच्छे से साफ़ कर दिया मैंने। ये अभी साफ़ हो गया अच्छे से, क्लीन पानी से मैंने साफ़ कर दिया इसको। फिर अच्छा भी लग रहा है, मतलब ज़्यादा कुछ मुझे वर्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अभी जो जाली वाला भाग होता है ना, उसको भी मैंने अच्छे से डिटर्जेंट लिया और अच्छे से साफ़ कर रही। ये इतना गंदा मतलब ऑयल वाला नहीं था, मैं टू वीक्स में साफ़ करती रहती हूँ तो अच्छा रहता है इसीलिए। तो ये भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया, ये भी साफ़ हो गया। फिर इसको मैंने लगा दिया, ये भी।
Kitchen countertop मैंने अच्छे से साफ़ और क्लीन कर दिया था। मुझे पूरा अरेंज करना था अच्छे से। ये पूरा बाजू में मैंने सामान इकट्ठा कर दिया था मतलब क्या क्या रखना है अच्छे से। तो मैं थ्री या फोर वीक्स में हर बार उसकी चेंजिंग बदलती रहती है तो हमें भी दिखने में अच्छा लगता है और थोड़ा मतलब फ्रेशनेस फील होती है। थोड़ा वही वही लुक देख के भी हम भी लोग बोर हो जाते हैं। ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है, बहुत अच्छा है। तो ये मैं उसके ऊपर टी और शक्कर का जो कंटेनर होते हैं ना, वो रख देती हूँ। ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किए थे। उन, उनको भी वन साल हो चुका है तो वो भी बहुत अच्छे हैं। मतलब आप भी ले सकते हैं मतलब अच्छा है क्वालिटी वाइज भी अच्छा है और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। ये मैंने डी मार्ट से ख़रीदा था और ये नमक उसमें रखती हूँ मतलब नीचे रख देती हूँ फिर मैं। और ऊपर जो स्पून और जो पूरा अपने सामान होता है स्पून और जो नाइफ़ होते हैं ना, वो रख देती हूँ। तो ये अच्छे से मस्त अरेंज हो गया अभी। ये लेजी सूजन मैंने अमेज़ोन से ही परचेज़ किया था। इसमें मैं जो ऑयल और घी होता है ना डेली यूज़ के लिए हमको लगता है और सब इसमें इस इस लेजी सूजन में ये रख देती हूँ। ये भी बहुत अच्छा है मतलब प्राइस कम है पर बहुत अच्छा है ये भी। और ये भी कंटेनर जो है मैंने ऑयल ऑयल के जो कंटेनर लिए ना, ये भी अमेज़ोन से ही परचेज़ किए, ये भी बहुत अच्छा है। इनको भी थ्री या फोर मंथ्स हो चुके हैं, ये भी अमेज़ोन से ही परचेज़ किया। इसमें मैंने घी मतलब बाहर वाला घी और घर में हम जो निकालते, घर में बनाते, वो वाला घी रखा है, ये ख़त्म हो चुका। तो ये भी मैंने मतलब गैस के बाजू में रखा है तो हम रोटी बनाते, कुछ भी हमें ऑयल की ज़रूरत होती है तो मतलब लेने में भी आसानी हो और जल्दी से मिल जाए। ये भी मैंने जो वुडन का ट्रेन है अमेज़ोन से परचेस किया है। मतलब इसको हम डाइनिंग टेबल टेबल के ऊपर भी रख सकते हैं और किचन काउंटर टॉप पे भी रख सकते हैं। ये भी जो ग्लास वाले ग्लास वाले जार है ना, ये भी अमेज़ोन से परचेज़ किए, ये भी बहुत अच्छे हैं। इसके ऊपर मैंने ओट्स ये रखा है। सुबह मैंने मतलब ब्रेकफास्ट के लिए जल्दी जल्दी लगता है तो ये मैं ऊपर ही रखती हूँ, किचन के ऊपर ही रखती है। इसके लिए मैंने ये वुडन का ट्रे परचेस किया, ये भी बहुत अच्छा है, दिखने में भी अच्छा लगता है। मतलब डाइनिंग टेबल के ऊपर भी हम रख सकते हैं, किचन के ऊपर भी रख सकते हैं। इसके यूज़ यूज़ भी बहुत अच्छा है, प्राइस में भी बहुत कम है और दिखने में भी बहुत एकदम अच्छा लगता है, क्लासी लगता है। तो मुझे बहुत पसंद आया था, इसीलिए मैंने बाय किया है वो। बहुत अच्छा लगता है किचन के ऊपर मेरे तो बहुत अच्छा लग रहा था। और ये जो मैंने ग्लास का ऊपर जो पेंटिंग बनाई थी, ये बॉटल भी बहुत अच्छा लग रही थी। मतलब पूरा किचन का मेरा लुक ही उसने चेंज कर दिया, रिफ्रेशमेंट जैसा लग रहा था। मतलब हम प्लांट्स लगाए तो मतलब नकली वाला या असली वाला भी लगाए तो भी अच्छा लगता है। ये मैंने मनी प्लांट लगाया था, ये अभी ग्रो हो रहा है, ये भी छोटा सा बाजू में उधर रख दिया, ग्रो होने के बाद बहुत अच्छा लगेगा। मतलब हमने फ्लावर थोड़ा सा भी ऐड कर दिया ना, मतलब वो लुक ही अलग हो जाता है और कुछ अलग ही अच्छे से लगता है। ये ये मैंने भी अमेज़ोन से परचेस किया था। एक बॉयलर ये मतलब प्राइस बहुत कम है पर मतलब चला बहुत अच्छा है। अभी चार पाँच महीने हो चुके हैं तो मुझे पहले लगा था कि प्राइस कम होगा तो ये मतलब चलेगा या नहीं, पर बहुत अच्छा चल जाता है।
आधी कीवी के आ, मतलब एक बॉईल करने के लिए भी बहुत अच्छा है मतलब सुबह शाम मुझे लगता है तो मैं ये ऊपर ही रख देती हूँ। ये भी एक कंटेनर है, ये पूरा मतलब थ्री डजन एक आ जाते हैं, ये भी बहुत अच्छा है। ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया, ये भी मतलब काउंटर टॉप पे ऊपर ही रख देती हूँ तो जल्दी जल्दी मिल भी जाता है, फिर अच्छा भी लगता है। और ये मैंने मीशो से बाय किए थे, आर्टिफिशियल प्लांट्स लिए थे, ये तीन का सेट आया था, ये भी मैंने काउंटर टॉप के लिए ही मतलब लिए थे ऊपर रखने के लिए। ग्रीनरी थोड़ा ऐड कर ऐड करो तो फिर हमें हमें भी अच्छा लगता है और दिखने में भी बहुत अच्छा रिफ्रेशमेंट जैसा लगता है, इसीलिए मैंने थोड़ा ग्रीनरी ऐड किया है तो बहुत अच्छा लग रहा था मुझे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना और शेयर करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.